नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, हम आपके लिए आज एक और न्यू अपडेट लेकर आ चुके हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इसे जल्द ही सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए डेली न्यू वैकेंसी अपडेट और भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपके लिए डेली लाते रहते हैं। तो दोस्तों, हम वापस अपनी वीडियो की तरफ आते हैं। तो दोस्तों, आज का ये अपडेट शायद आपको खुश कर दे, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आए हैं haryana CET से रिलेटेड बिग अपडेट। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ को लेकर बहुत कंफ्यूज थे कि सीईटी इस साल होगा या फिर नहीं, और होगा तो किस मंथ में होगा। तो दोस्तों, haryana कर्मचारी भोपाल सिंह खादरी द्वारा ये बयान आया है कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी की परीक्षा हम अप्रैल में कराए जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये एग्ज़ाम आपका सीईटी का अप्रैल में कंडक्ट हो सकता है। तो अगर आप इसमें अट-, इसमें बैठना चाहते हैं, इस एग्ज़ाम को अटेंड करना चाहते हैं, तो आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए अभी से, ताकि आप इसमें अच्छा परफॉर्म कर सकें। क्योंकि दोस्तों, फिर इसी एग्ज़ाम के बेसिस पर आप अपने नेक्स्ट एग्ज़ाम दे पाओगे। अगर आप इसमें क्वालिफाई होते हो तभी तो आप और फॉर्म फिल कर पाओगे। और दोस्तों, इसमें जो बड़ी न्यूज़ है वो ये है कि पुलिस और शिक्षकों की भर्ती पर ये सीईटी आपका लागू नहीं होगा। मीन्स जो पुलिस और शिक्षकों के आपके जो फॉर्म निकलेंगे, आपको वो सीईटी के छोड़ के, मीन्स सीईटी के मार्क्स का उन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा पुलिस और शिक्षकों के फॉर्म पर। और आपका जो ये होगा, आप सभी जानते हैं सीईटी का एग्ज़ाम हो जाएगा। और जो सारी ग्रुप तीन और चार की सभी भर्तियों के लिए कॉमन इंट्रेंस टेस्ट की व्यवस्था की है। ये इस ग्रुप सी और ग्रुप डी की सारी वैकेंसीज में आपका काम आएगा सीईटी। अर्थात उम्मीदवार का एक बार पंजीकरण और एक बार ही सभी कागजात अपलोड किए जाएंगे। सीईटी और पंजीकरण के बाद ही भर्ती की रेस उम्मीदवार शामिल हो सकेंगे। तो दोस्तों, अगर आप सीईटी की में बैठना चाहते हैं haryana के में, तो आप अभी से अपनी प्रिपरेशन तैयार कर लीजिए, क्योंकि इसके अप्रैल में होने की उम्मीद जताई जा रही है, जो कि अभी आपके सिर्फ टू मंथ हैं आपके पास। तो आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और दोस्तों, ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।